नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे चेनल रियल गयांदर शक्पर, मेरा नाम है देवा ब्रेजवासी और आज हम बात करेंगे भारत के कुछ महत्वपूर्ण एतियाजिक युद्धों के बारे में, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्र में लड़ा गया था, यह युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, इस युद्ध ने भारत में मुगल सामराज के नीव रखी थी, बाबर की तोपों और रननीती ने इब्राहिम लोदी की विशाल सेना को पराजित कर दिया, इस युद्ध ने भारतिये और अक्बर के बीज लड़ा गया था। यह उद्ध राजस्थान के हल्दी गाटी में हुआ था। महाराना प्रताप की वीरता और उनके घोड़े चेतक की कहानी आज भी लोगों के दिलों में बसी हुई है। हाला कि यह उद्ध निर्णायक नहीं था लेकिन महाराना प्रताप की वीरता ने उन्हें अमर बना दिया। यह बात इंटरनेट पर मिलती है कि यह उद्ध निर्णायक नहीं था। असल में बात यह है कि यह उद्ध निर्णायक ही था और यह उद्ध महाराना प्रताप जीते क्युंकि अकबर एक नंबर का शड्यंत्रकारी था। उसने महारण प्रताप जी को मारने के लिए अलग-अलग शड्यंत्र रचे। और अक्बर ने अपने पूरे जीवन में महरण प्रताप जी से जितने भी युद्ध लड़े उन सबी में अक्बर हा रहा ही है दोस्तो ये बात याद रखना और हर बार अक्बर को उसके खान बाबा यानि की बेरम खान उसे बार बार युद्ध से भगा ले जाता था प्लासी का युद्ध दोस्तो प्लासी का युद्ध 1757 में लड़ा गया था यह युद्ध अंग्रेजो और सिराजद्दोला के बीच हुआ था इस युद्ध ने भारत में अंग्रेजो के शाषन की निव रखी रोबर्ट कलाइव की रणनी थी और मीर जाफर की गद्दारी ने सिराजद्दोला को पराजित कर दिया इस युद्ध ने भारती इतिहास में एक नया अध्याय जोड़ा अच्छा मित्रो कमेंट करके बताईए कि क्या विदेशी आक्रमनकारी भारत पर अपने पेर पूरी तरह इसलिए पसार पाए थे क्योंकि उन्हें विश्वास था भारत के गद्दारों पर मित्रों जिस जिसको भी इतिहास में रुची है वो क्रप्या करके कमेंट में इतिहास टाइप करें मित्रों 1857 का स्वतंतरता संग्राम भारत का पहला स्वतंतरता संग्राम था ये संग्राम अंग्रेजों के खिलाफ भारती सैनिकों और जनता ने मिलकर लड़ा था मंगल पांडे, रानी लक्ष्मी बाई, तात्या टोपे जैसे वीरों ने इस संग्राम में महत्व पूर्ण भूमी का निबाई दुलाजू जासी की महरानी लक्ष्मी बाई जी की जैठानिया और पतानिय से कितने घद्दार थे जिन पर अंग्रेजो को पूर्ण विश्वास था और उसन के इस युद्ध ने भारतिय स्वतंतरता संग्राम की नीव रखी थी और वे आग स्वतंतरता संग्राम की कभी नहीं बुजी तो हुए चाहिए हुए हिंदी में, क्योंकि मुझे लगता है कि एक वीडियो आपके लिए इन्तजार कर आती होगी. अब मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जै हिंद जै भारत वन्दिमातरम, भारतमते की जै, जै श्री राम!